Hello my dear students, आज हम करेंगे वर्क्षीट नमबर 117 जो की है दिनांग 25 नमबर 2020 के लिए आज की वर्क्षीट का सब्जिक्ट है English जो की आपकी टेक्स्ट बुक मेरी गुल्ड पर आधारित है यह वर्क्षीट है क्लास 5th के लिए यहाँ आप अपना सेक्शन लिख देंगे, यहाँ अपना नाम और यहाँ अपने टीचर का नाम आज की वर्क्षीट है चाप्टर गुलिवर्स ट्रैवल्स के बारे में तो चलो फटा फट शुरू करते हैं Good morning students, you must have enjoyed the adventurous journey of गुलिवर Let me see how much of the story you remember Good morning बच्चो, आपने गुलिवर्स की यात्रा जरूर एंजोए की होगी चलो देखते हैं कि आपको कहानी कितनी याद है तो आपके लिए पहला प्रेशन है Oops, I jumbled the story Please write the story in the correct sequence and number them आपको क्या करना है? यह है गुलिवर्स की कहानी उसमें आपको बताना है कि पहले क्या हुआ, फिर क्या हुआ यह जो sentences लिखे हैं यह आगे पीछे हो गए है कोई पहले लिख दिया, कोई बाद में जो पहले आना था वो बाद में लिख दिया गया है तो आपको यहाँ पर number डालना है कि सबसे पहले क्या हुआ था, फिर क्या हुआ तो बच्चों आप दियान से पढ़ेंगे तो पाएंगे कि सबसे पहले आएगा उसके बाद I was captured by a farmer तो गुलीवर बताता है कि 16 जून 1730 को उसे एक जगे मिली क्या नाम था उसका, land of giants वहाँ पर उसे एक किसान ने पकड़ लिया farmer took me to his home, किसान उसे अपने घर ले गया farmer's one year old son grabbed to eat me किसान का एक साल का बेटा उसे खाना चाहता था उसने उसे खाने के लिए पकड़ लिया farmer's wife put me on bed and covered me with her handkerchief किसान की पतनी ने मुझे बैट पर लिटाया और मुझे अपने handkerchief रुमाल से ढख दिया, तो ये है correct sequence पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये और last में ये तो इस तरह से आप ये वाला question कर लेंगे तो A question हमने कर लिया, आप करेंगे second B तो बच्चों ये है, from page number 119 of the textbook Marigold, write the sentence that tells you that Gulliver was a learned man तो बच्चों आपको बताना है, आपकी book के page number 119 से कि वो कौन सा वाक्या है, जिससे पता लगता है कि Gulliver एक ग्यानी आदमी था कि उसे बहुत सारा ग्यान था, तो बच्चों आप जब पढ़ेंगे तो पाएंगे ये है एक sentence, I try to speak to them loudly in several languages मतलब Gulliver को बहुत सारी भाशाएं आती थी, तो इसका मतलब हुआ वो ग्यानी था तो हम लिख सकते हैं, the sentence that tells us about Gulliver's being a learned man is I try to speak to them loudly in several languages, यही वाक्या हमने यहां लिख दिया अब चलते हैं, question number C पर तो इसमें हमें करना है degree of adjectives हमने यह पिछली वरक्षीट में पढ़ा था degree of comparison जब हमें किनी चीजों की तुलना करनी होती है, जब हम nouns की तुलना करते हैं तो हमने पढ़ा था positive degree, comparative degree और superlative degree तो बच्चों आप को याद होगा और अगर नहीं है तो एक बार वो वीडियो फिर से देखें और समझें कि हम किस तरह इनका इस्तेमाल करते हैं और फिर आप fill in the blanks करेंगे गुलीवर इज आएगा, tall man, यहाँ जो word दिया गया है उसी का इस्तेमाल करना है और उसी में आपको degree of adjective लगानी है जो बेबी बोई था वो गुलीवर से लंबा था the farmer is tallest among them और जो किसान था वो सबसे लंबा था next इसमें आप इस word का इस्तेमाल करेंगे an apple is a juicy fruit shape क्या है एक, raspberry फल है an orange is juicier than an apple जो orange है वो apple से ज़्यादा juicy है तो कौन सा शब्द हैगा juicier ये है comparative degree sugar cane is juiciest of all जो गन्ना है वो सबसे ज़्यादा juicy है मतलब juiciest आएगा तो बच्चों इस तरह से आप question number c कर लेंगे अब चलते हैं आगे question number d अब हम ये वाला question करने वाले है I have written a story about Gulliver but have forgotten to punctuate the story मैंने यहाँ पर एक कहानी लिखी है Gulliver की कहानी लेकिन उसमें punctuation marks का इस्तेमाल करना भूल गया हूं can you please do this for me क्या आप ये मेरे लिए कर सकते हैं तो हमने बच्चों punctuation mark के बारे में पढ़ा था पिछली वरकशीट में तो आपको उनका इस्तेमाल करना है कि कहां पर capital letter आना चाहिए कहां पर full stop आना चाहिए कहां पर apostrophe का इस्तेमाल होगा तो आप वो सब देखेंगे और ये वाला question करेंगे तो आप करेंगे Gulliver loved to sail to distant lands Gulliver को अलग-अलग जगह पर जल यात्रा के द्वारा जाना पसंद था He wanted to become a sailor वह एक नाविक बनना चाहता था He went on his first journey at the age of 18 वह अपनी पहली यात्रा पर 19 साल की उमर में गया There was a heavy storm and ship was wrecked but he managed to save himself तब वो अपनी पहली यात्रा पर गया तो वहाँ पर बहुत आधी आई और उसकी जो ship थी वो एकदम बरबाद हो गई लेकिन वो अपने आपको बचाने में सफल रहा He returned home safely वह अपने घर सुरक्षित आ गया Gulliver's wife felt so happy to see him Gulliver की पतनी उसे देखकर बहुत कुश हुई तो बच्चों यहाँ कुछ चीजें हैं आप उनको करेंगे जैसे यहाँ पर जी बढ़ाएगा हर जग्या पूल स्टॉप का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर अपस्ट्रोफी का इस्तेमाल करना है तो आप दियान से करेंगे और यह कोशन भी लिख लेंगे अब चलते हैं आगे अभी भावकों के लिए सुझाओ बच्चों को किसी प्रेरक प्रसंग के माध्यम से समझाएं कि हमें किसी के साथ भेदबाव नहीं करना चाहिए अपीतू मित्रता पूर्ण व्यवार अपनाना चाहिए तो बच्चों यह चीज आपको समझने चाहिए कि हमें किसी के साथ भेदबाव नहीं करना चाहिए हम सब एक समान है तो हमें सब के साथ एक समान बेभार करना चाहिए हमें किसी को बुरा भला कभी नहीं कहना चाहिए तो बच्चों ये थी आपकी आज की वर्कशीट आप कीजिए और अपने वट्सप ग्रूप पर सेंड कीजिए थैंक यू बच्चों, have a nice day and take care